नमस्कार दोस्तों, मेरे नए ब्लॉग में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज मैं मेरे अधिवक्ता साथियों के साथ गाड़ी में khetadi palace देखने जा रहा हूँ। दोस्तों khetadi palace अरावली पर्वत श्रृंखला की चोटी पर बना हुआ एक महल है। महल के बाहर हम पहुँचे तो देखा I love खेतड़ी लिखा हुआ है, जो कि बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है। खेतड़ी तांबे के लिए बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है दोस्तों। आगे बढ़े तो देखा हम मेन फ्रंट पे आए। मेन फ्रंट पे ये मेन दरवाज़ा है। ये भोपाल सिंह, यहाँ के प्रथम राजा भोपाल सिंह थे, उनके द्वारा बसाया हुआ इस एरिया को भोपालगढ़ कहा जाता है। सामने पे दिखाई दे रहा है वो मोती पैलेस है दोस्तों, मोती पैलेस खेतड़ी महल, जो कि झुंझुनू का शेखावाटी का हवा महल भी कहा जाता है। सुरक्षा की दृष्टि से देखें तो दोस्तों यहाँ पर मोटी मोटी दीवारें बनी हुई है और काफ़ी झरोखे बने हुए हैं। तुर्की के राजा मोहम्मद गजनवी द्वारा भारत पर सत्रह बार आक्रमण किए गए थे। उनमें से एक आक्रमण यहाँ पर खेतड़ी महल में किया गया। फिर भी इसकी कोई सुंदरता में कोई कमी नहीं आई। बीच में रुके तो देखा मंदिर के दर्शन किए। मंदिर बहुत ज़्यादा सुंदर है दोस्तों और भव्य है। यहाँ पर महाराज की गद्दी लगी हुई है। महाराज की गद्दी के सामने हम सभी ने मत्था टेका और उनका आशीर्वाद लिया। उनके आशीर्वाद में की गद्दी के सामने लेने के बाद में एक आनंद की शांति की अनुभूति हुई दोस्तों। और यहाँ सभी राम नाम का नाम जप रहे थे। बाहर आया तो शांति सी का एक एहसास हुआ और एक अंदर ही अंदर खुशी सा भी अनुभूति हो रही थी दोस्तों। नीचे उतरने लगे तो दोस्तों के साथ बहुत ज़्यादा मनोरंजन किया। ये शीश महल है दोस्तों, वही शीश महल जहाँ पर विवेकानंद जी रुके थे। विवेकानंद जी को विवेकानंद नाम महाराजा अजीत सिंह द्वारा दिया गया था। अजीत सिंह द्वारा ही विवेकानंद जी की मदद की गई थी कि वो धार्मिक सम्मेलन शिकागो में जो धार्मिक सम्मेलन हुआ उसमें शामिल हुए थे। उनके आने पर उनकी खुशी में चालीस मण घी के दिए महाराजा अजीत सिंह जी ने इस खेतड़ी के अंदर जलाए गए। अब हम खेतड़ी महल से नीचे उतरे पिलानी जाने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।